सवाल कुछ ऐसा है कि आप शादी शुदा है इसके वापजूद आपको किसी और इनसान के लिए आपके दिल में एक अट्रैक्शन हो सकता है प्यार नहीं भी हो सकता है वो पैदा हो चुका है अब आपको क्या करना चाहिए इसी टॉपिक के ऊपर आज की वीडियो है और मुझे यह सवाल मेरे कुछ पुराने वीडियो के कमेंट में मिले और बहुत सारे कमेंट से जिसकी वयासे मुझे लगा कि एक बार इस टॉपिक के ऊपर भी थोड़ी बात करनी चाहिए तो हलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हार्ट वाइस के एक नए वीडियो में अगर आप मुझे यूट्यूब के लावा किसी और प्लैटफॉर्म पे देख रहे हैं तो प्लीज आईए मेरे यूट्यूब चैनल पे और सब्सक्राइब करके मेरे फैमिली का हिस्सा बनिये हो रहा है दोस्त बहुत सेंसिटिव पॉइंट पे आप हैं आपकी लाइफ है यह जो तूफान आप अंदर महसूस कर रहे हैं सिर्फ आपको छोड़के कोई और नहीं समझ सकता सिर्फ वही इनसान समझ सकता है जो इस सिचुएशन को फेस कर चुका है अंदर तूफान लगा रहता है कि क्या करना चाहिए मुझे क्या मुझे आगे बढ़ना चाहिए क्या मुझे पीछे हटना चाहिए किसके बारे में सोचना चाहिए किसके बारे में सोचना नहीं चाहिए क्या ये गुना है क्या ये पाप है या फिल्म ये मेरा हक है मुझे अपने जिन्दगी के लिए क्या सही है क्या गलत है वो चुनने का हक है बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में दिल में घर करके बैठे रहते I am sure कि आप यही feel करते होंगे हमेशा जिस वक्त आप उस इंसान के सामने होते हैं जिससे आपका attraction है जिसके उपर आपका inclination है जुकाव है तब आप यह सब भूल जाते हैं जब आप अकेले रहते हैं ऐसे कई सारे questions कई thoughts आपके दिमाग में आते हैं कि मुझे करना क्या चाहिए जिन्देगी खराब होने लगती है आपकी अगर आपको इसका answer ना मिले तो इसका जवाब आपको जानना है और बहुत कुछ depend करता है कि आप क्या चुनते हैं आप आगे बढ़ते हैं या पीछे जाते हैं इसके उपर काफी कुछ depend करता है not only your life but the lives of the people who are around you who love you who care for you सिर्फ आपकी नहीं आपके साथ साथ आपके साथ जुरे हुए तमाम लोगों की life में कुछ न कुछ बदलाव आएगा आपके actions से अगर आप ऐसे situation में है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ सबसे पहले सबसे पहले आपको क्या करना चुई है फर्स स्टेप थोड़ा सा पीछे जाईए थोड़ा सा पीछे मतलब सोचिए कि जब आपकी शादी हुई थे जिस इंसान से आप की शादी हो चुकी है जिसके साथ आप अभी खर बना के रह रहे हैं उसके साथ जब आपकी शादी हुई थी उस टाइम के बात सोचे कि क्या हुआ था किस वज़ा से उस इंसान के शादी हुई थी क्या वो लव मैरेज था क्या वो arranged marriage था love marriage था तो love किसके और से था सिर्फ उसके तरफ से था आपका कुछ खास मन नहीं था या फिर आप दुनों का एक दूसरे के प्रती बहुत प्यार था अगर arranged marriage है तो क्या आपके मर्जी के खिलाफ हुई थी या फिर आपने भी हामी भरी थी आपने भी हाँ बोला था तब जाके आपके parents ने इस लड़के को चुना आपके लिए क्या हुआ था आपको भी पता है कि अगर शादी के बाद आपका किसी और के लिए प्यार पनप्रा है आपके दिल में तो कही न कही कुछ न कुछ प्रॉब्लम तो है या तो वो प्रॉब्लम पूरे दुनिया के सामने आ चुका है या सिर्फ और सिर्फ आपको पता है प्रॉब्लम कहा है अगर आपकी शादी मर्जी से हुई थी आपकी आपकी हामी थी उसमें आपका कि आज आपका दिल किसी और के लिए धड़क रहा है क्यों उस इंसान के साथ रहना आपको पसंद नहीं है क्या चेंज हुआ है जिस वज़े से आपका दिल किसी और की तरफ आ रहा है किसी और की तरफ चा रहा है इसी के लिए दोड़ा सा सोचिए इसके बारे में जो चेंज हुआ है क्या आप उसको back to normal कर सकते हैं क्या वो वापस हो सकता है क्योंकि अगर आप जो दूसरा इंसान आया उसकी तरफ आगे बढ़ जाते हैं पुराने रिष्टे को तोड़ के या फिर जैसे भी हो अपने partner को cheat करके अगर आप आगे बढ़ते हैं तो नुकसान तो है मतलब नुकसान किसका होगा जिसके साथ आप already merit थे अगर आपके बच्चे हैं तो उनका future अगर families involved हैं तो उन families के बीच में रिष्टा खराब होगा सब कुछ अच्छा बस आपके लिए होगा बाकी सब के लिए बुरा होने वाला है अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं एक बार सूचिए कि क्या मैं जिस इंसान के साथ रह रहा हूँ या रह रही हूँ क्या उसको वापस पहले की तरह बदला जा सकता है जिस सिचुएशन में मैंने शादी के लिए हा करा था या हा करी थी बात चीत करके हो या फिर थोड़ा सा खुद को चेंज करके हो कैसे भी हो क्या उसको बदला जा सकता है क्या उसको वही रीजन्स वापस लाए जा सकते हैं इस वज़र से आपने शादी के लिए हां करी थी मैंने मान लिया कि शादी के टाइम आपकी जोड़बरसदश्ती नहीं हुई थी आपके मरणी के खिलाफ नहीं थी या तो लज़ मारीज था या अगर अरेंज्ड मारीज हुआ था उसमे आपका हां उसमें आपने हा कहा था कि ये मैंने मान लिया उसके बाद शादी के बाद आपका पती अगर शादी के शुरू में जैसे विव करता था शुरू में तो आपके साथ अच्छा relation लहा ही होगा उसके बाद धेरे धेरे वो अपने काम में involved होने कि वज़े से कि आपको ignore करने लगा है कि उसकी priorities change हो चुकी है क्या उसका कहीं और affair है reason क्या है कि इस वज़े से आप इस रिष्टे को छोड़ के आगे बढ़ना चाहते है यह हो गया आपके side से जो आपको सोचना चाहिए जो पुराने रिष्टे को लेकर जो thought process आपके दिमाग में चलनी चाहिए दूसरा जिस इंसान के लिए आप अपने पुराने रिष्टे को छोड़ना चाहते हैं या फिर उसको cheat कर रहे है जिस इंसान के लिए कर रहे है क्या वो इसका योग्य है is it worth it कि प्यार मैं किसी से भी कर सकता हूँ ये मेरी life है मैं इसको कैसे जीऊ कोई इसमें दखल अंदाजी नहीं कर सकता शादी के बाद प्यार होई सकता है प्यार कभी भी हो सकता है बहुत सारे ऐसे logic साब बीच में दे सकते हैं लेकिन थोड़ा सा रुकिए और समझे इस चीज़ को जिस इनसान के लिए आप ये सब कर रहे हैं क्या वो इसका योग्य है आप कहीं पर लिख सकते हैं कि हाँ इसके साथ शादी करने के बाद इसके साथ रहने के बाद मुझे life में और कोई दिक्कत और कोई problem नहीं आएगी ये कभी नहीं बदलेगा ये इनसान आगे चल के मेरे मेरे से हमेशा ऐसे ही प्यार करता रहेगा जैसे अभी कर रहा है मुझे पाने के बाद ये बदल तो नहीं जाएगा क्या आप इसकी guarantee ले सकते हैं नहीं ले सकते वो भी change हो सकता है हो सकता है कि जिसके साथ आपकी अभी marriage है जो आपका पती या पत्मी है उसके साथ आपके values match नहीं कर रहे है values मतलब एक दूसरे को compliment नहीं कर रहे हो आप एक दोनों के बीच में प्यार नहीं है मतलब हो सकता है कि एक तरफा प्यार है सिर्फ वो आपसे प्यार कर रहा है आप बस शादी का रिष्टा निभा रहा है या फिर दोनों के बीच में उतना कुछ खास लगाओ नहीं है तो अगर ऐसा सिच्वेशन है कि टॉक्सिक रिलेशन है अगर आपका भी तो आपको चीट नहीं करना है अगर किसी के तरफ आप आप अट्रैक्टेड हो चुके है आपको बस जज़ करना है क्या वो अट्रैक्शन है या प्यार है अगर आपको लगता है प्यार है वो भी आपसे उतना ही प्यार करता है या करती है तो आपको इस toxic relationship से legally निकल के आगे बढ़िए पर किसी भी situation में इस चीज का दिहान रखिए या आपका कोई decision किसी की जिन्दगी से ना खेल जाए किसी के future से ना खेल जाए अगर आपका पती भी आपके साथ या पत्नी भी आपके साथ खुश नहीं है अगर आप दोनों legally separate हो रहे हैं तो ये दोनों के लिए अच्छा है दोनों के लिए अच्छा है लेकिन अगर बीच में बच्चे हैं families हैं मम्मी पापा हैं जो कि बहुत उमर में बड़े हैं या फिर जिनका age बहुत ज्यादा है वो ये शौक, ये सदमा झेल नहीं पाएंगे तो मेरे ख्याल से आपको ये consider करना चाहिए अगर toxic relation नहीं है वो आपसे प्यार कर रहा है क्या आपको उसका प्यार समझ नहीं पा रहा है आपको लग रहा है कि वो आपको ignore कर रहा है आपके priorities को ध्यान में नहीं दे रहा है किस वज़़े से आप उसके साथ रहना नहीं चाहते हैं मैं आपको यही सला दूँगा कि अगर थोड़ी सी भी गुंजाईश है तो please मत बढ़िये आगे कोई guarantee नहीं है कि जिस इनसान के लिए आप अपनी सारी दुनिया को छोड़के जो आपको अपनी दुनिया बना के जी रहे हैं उन सब को छोड़के अगर आप आगे बढ़ते हैं तो आप खुश रहेंगे इसकी कोई guarantee नहीं है बस थोड़ास adjustment थोड़ास sacrifice या जो भी बोलिया हर किसी को sacrifice करना पहता है कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है हम लोग पैसे कमाने के लिए दिन रात महनत करते हैं तो हम कुछ न कुछ तो त्याग करे रहें ना अपने enjoyment अपनी खुशी आपको सुभा उटके morning work पसंद है लेकिन आपको office जाना पड़ रहा है क्यों जा रहे हैं ताकि आप पैसे कमा सके तो शांती कमाने के लिए क्या अपने मन को थोड़ा मार नहीं सकते क्या थोड़ा सा adjustment नहीं कर सकते इससे सिर्फ आप नहीं आपके आसपास के सारे लोग आपका जो environment है शांत है सुखी है आगे बढ़ रहा है अपने duties, responsibilities को अच्छे से निभा पा रहा है क्यों? क्योंके बाकी personal life में शांती है और शांती को बजाए रखने के लिए और शांती को बरकरार रखने के लिए अगर आपको थोड़ा बहुत adjustment करना पड़ रहा है हर कोई कर रहा है adjustment शायद आपको दिखने ही रहा है कि आपका पती या आपकी पत्नी वोगी adjustment कर रही है ताके आपके साथ उनका relation बना रहे है बरकरार रहे है शांती बनी रहे है आप नहीं कर सकते हैं जिस दिशा में जिस दिशा में आप जा रहे हैं वो बहुत ही क्या कहते हैं वोलाटाइल है मतलब वहाँ पर नुकसान होने के chances ज्यादा है वो आपका इस्तमाल करके आपको छोड़ नहीं देगा या फिर वो कल को फिर और किसी के लिए उसके दिल में वो नहीं हो जाएगा मतलब आज आपको उसने पाया नहीं है इसलिए आपके लिए इतना उसको attraction हो रहा है कल को आप उसको मिल गए उसके बाद आपको वो बोल नहीं जाएगा या जाएगी कोई guarantee नहीं है क्यों आप इतना बड़ा risk ले रहे हैं अगर आप थोड़ा सा adjust कर ले तो सब कुछ normal हो सकता है हम लोग बच्पन से आ रहे हैं adjust करते करते ही बड़े हो रहे हैं आपके हम लोग आप कुछ सपनों को पूरा कर सके और जो सपने पूरे होने के लिए बहुत लोगों की खुशियों को mental peace को risk करना पढ़ रहा है वो क्या सपने है वो सपना वो इनसान उसको सपना रहने दे उसको एक अधुरी खुआईश रहने दे अगर आपको सच्चा प्यार भी हो गया है शादी के बाद अगर सच्चा प्यार भी हो गया है तो भी किसी की खुशी के लिए कुछ लोगों की जिन्दगी नॉर्मल रखने के लिए क्या आप थोड़ी से कुर्बानी नहीं दे सकते प्यार हो गया मतलब उसको पाना ही पाना है उसके शाती शादी करनी है उसके शाती रहना है अपने उसके बारे में भी सोचा है जिस इंसान के लिए आप अपने सारे रिष्टों को दाओं पे लगा रहे है क्या आप तो शादी शुद हैं क्या उसकी लाइफ आगे सही रहेगी उसके पेरेंट्स की इज़त बनी रहेगी जब वो आप से शादी कर लेगा अगर वो शादी करता है तो उसकी रेस्पेक्ट उसकी इज़त सब कुछ सही रहेगी ना आप इतने शियोर है उसके फैमली को कोई आपजेक्शन नहीं है उसके फ्रेंड सर्कल में उसकी नाट नहीं कर जाएगी दीरे दीरे वो अंदर ही अंदर मतलब दुखी तो नहीं रहेगा उसको हमेशा ये डाउट रहेगा कि आप उसके साथ शादी करने के बाद किसी और से आपका अफेर हो रहा है ये डाउट उसके दिमाग में चलेगा तो नहीं क्यों इतना मगजमारी खुश रहो यार अपने लाइफ में थोरा सा अड़्जस्ट करो और अगर प्यार हो भी गया किसी और से तो उसको एक अधूरी ख्वाईश समझके भूल जाओ यार मतलब भूल तो नहीं पाओगे वो दिमाग में रहेगा दिल में रहेगा बस यह याद रखना अधूरे ख्वाईशों से मतलब मिलती है जिन्दगी को बे मतलब वही है जिसके सारे ख्वाप पूरे हो चुके हो मेरा बस यह एक सजेशन था आपके लिए बाकी आपकी लाइफ है आपका डिसीशन है अगर मेरी वीडियो पसंदा है तो लाइक करे और अगर आपका कोई दोस्त है जो इस सिचुएशन में है उसके साथ इस वीडियो को शेयर करे थैंक यू